Bowl him! Oh, what a delivery. Bowl him! Oh, he's got the wicket. Bowl.
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
सो हेलो मेरे प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे एंड आगे भी अच्छे रहेंगे। सो गाइस, आपका स्वागत है Mr.Destroyer यूट्यूब चैनल की एक और वीडियो में। सो वीडियो का टॉपिक जैसा कि मैं आपको बता दूं कि स्टार्टिंग में आपने देखा ही होगा इंट्रो कि मैंने बोल्ड किया था। सो वीडियो का टॉपिक भी कुछ ऐसा ही है कि मैं आपको आज बताने वाला हूं कि आप कैसे real cricket 20 में बैट्समैन को बोल्ड कर सकते हैं। एंड गाइस, इस ट्रिक से आप 10 में से 7 विकेट को ईजिली बोल्ड से ले सकते हैं एंड बाकी के 3 या 4 विकेट, सॉरी 3 विकेट आपको उसमें कैच आउट हो सकता है। क्योंकि गाइस ये पॉसिबिलिटी तो है नहीं कि आप हर बैट्समैन को बोल्ड ही कर दो, क्योंकि एक ना एक बैट्समैन आपको लॉन्ग हिट मारने के चक्कर में कैच आउट हो ही जाएगा। सो आप एक मैच में मिनिमम 5 से 7 विकेट ले सकते हैं इस ट्रिक से और मेरी गारंटी कि आप 100% बोल्ड कर पाएंगे बैट्समैन को। सो गाइस, उसके लिए आपको कुछ नहीं, आपको वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना पड़ेगा। एंड गाइस, उससे पहले एक और चीज़ बता दूं कि वीडियो स्टार्ट करने से पहले कि आप लोग चैनल पे आते हो, वीडियो देखते हो एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, जो बिल्कुल भी बहुत गलत बात है। चैनल को सब्सक्राइब करना एकदम फ्री होता है, साथ ही साथ जो लाइक का बटन होता है उसको दबाना भी एकदम फ्री होता है और चैनल को सब्सक्राइब करने का जो घंटा होता है उसको दबाना भी एकदम फ्री होता है। और फ्री की चीज़ करना चाहिए, ये मैं आपको सजेशन देता हूँ। सो आप इन तीनों चीज़ों को दबा दें तो उसके बाद मुझे भी मज़ा आ जाएगा एंड साथ ही साथ नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए भी मुझे अच्छा मज़ा आएगा थोड़ा बनाने में, नहीं तो मज़ा नहीं आता। आप सब्सक्राइब नहीं करते, देख के चले जाते, व्यू आती है उससे तो मुझे खुशी मिलती है, लेकिन साथ ही साथ आप सब्सक्राइब दिखाओ, हमारी फैमिली को और बढ़ाओ तो उसमें अच्छा लगेगा, फैमिली बढ़ेगी तो। सो ऐसा करो। एंड गाइस, वीडियो तो जैसा कि आपने देख ही लिया, स्टार्टिंग में मैंने थोड़ा सा इंट्रो लगाया था कि मैंने गेम प्ले भी किया था, वो गेम प्ले का ही वो वीडियो है जिसे मैंने क्लिप करके स्टार्टिंग में दिखाया। सो वैसे ही आप भी विकेट ले पाएंगे जैसा कि आपने स्टार्टिंग में देखा। तो उसके लिए तो मैंने आपको बता ही दिया कि बिना स्किप के लास्ट तक देखना है। तो चलो गाइस, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट कर रहे हैं, सबसे पहले मैं एक मोड सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस, इसमें आप किसी भी मोड में विकेट ले सकते हैं। जैसे कि मैं अभी यहाँ पे 10 ओवर का गेम प्ले करता हूँ और साथ ही साथ मैं यहाँ पे कस्टम पे जाके बॉलिंग को हार्ड कोर मोड पे करूँगा एंड बैटिंग को ईजी, क्योंकि बैटिंग तो मुझे करना है नहीं, सिर्फ बॉलिंग करना है। सो बॉलिंग करने के लिए मैंने ले लिया एंड उसको मैंने हार्ड कोर मोड पे। एंड गाइस, आप इसे ईजी, मीडियम किसी भी मोड में आप इस ट्रिक से विकेट ले सकते हैं। एंड गाइस, मैं आपको बता दूं कि ये एक दो ट्रिक नहीं, पूरी पूरी 3 ट्रिक बताने वाला हूं और तीनों ट्रिक 100% वर्केबल है। साथ ही साथ मैंने इसे यूज़ किया है, इसीलिए मैंने इसे आपके लिए लेकर भी आया हूँ। सो बहुत ही अच्छी ट्रिक है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे बैट्समैन सेलेक्ट कर लिया एंड बैट्समैन आपको कुछ टीम सेलेक्ट कर लिया एंड टीम में आपको तीन फास्ट बॉलर एंड 3 स्पिनर रख लेना है। तो चलो ये थोड़ा सा इंट्रो एंड इसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे आप इसमें बहुत ही आसानी से तो विकेट ले पाएंगे। तो गाइस सबसे पहले आपको फील्डिंग सेटअप पे जाना है। तो फील्डिंग सेटअप पे तो जाओ, उससे पहले आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ कि आपको बॉल कैसे करना है। फील्डिंग सेटअप में मैं आपको बता दूंगा। एंड ये आप देख पा रहे हैं कि कितनी ईजिली मैं इस पर विकेट ले पा रहा हूँ, बहुत ही आसान है बोल्ड विकेट भी ले पाना। कई कई बंदे से बहुत हार्ड समझते हैं, तो ऐसा नहीं है, बहुत ईजी है बोल्ड आउट करवाना। तो सबसे पहले अब मैं आपको फटाफट से दिखा देता हूँ कि आपको फील्डिंग सेटअप कैसा रखना है। तो इन पावर प्ले आपको कैसी फील्डिंग रखना है, आप यहाँ पे अपनी स्क्रीन पे देख ही पा रहे होगे कि एक फील्डर पीछे साइड एंड एक फील्डर जस्ट उसकी सीधे स्ट्रेट में आपको लगाना है। एंड बाकी तो आपने देख ही लिया। एंड उसके बाद आपको बॉलिंग लेंथ क्या रखना है, यॉर्कर एंड यॉर्कर आपको मिडिल स्टम्प ऑफ स्टम्प के बाजू में रखना है, यॉर्कर लेंथ ऑफ और मिडिल स्टम्प सॉरी, तो वहाँ पे आपको रखना है। एंड उसके बाद आपको अभी मैं रिजल्ट बता देता हूँ कि आप ऐसी बॉलिंग करोगे तो कैसा होगा। ऐसी बॉलिंग करोगे तो सीधा आपको इस तरह से विकेट मिलेगा। तो ये थे ट्रिक नंबर 1। मैं आपको और भी ट्रिक नंबर 1 की ये दिखा दे रहा हूँ स्लो मोशन में कि आप कैसे ले पाएंगे। तो देखा आपने स्लो मोशन में भी बहुत ही अच्छे तरीके से आपने देख लिया होगा कि विकेट बहुत आसानी से आप ले पाएंगे इस ट्रिक से। तो ये तो ट्रिक नंबर 1 थी और राइट हैंड बैट्समैन के लिए। सो मैं आपको लेफ्ट हैंड बैट्समैन के लिए बता देता हूँ। लेफ्ट हैंड में भी सेम यही ट्रिक है, बस उसमें आपको राउंड विकेट आना पड़ेगा राइट हैंड बॉलर से।
अच्छा।
लेफ्ट हैंड बॉलर से भी आपको इसी लेंथ पे बॉलिंग कराना है, जैसे कि आप अभी देख पा रहे हैं yorker length and in swing. तो ऐसे कराएंगे तो आपको विकेट 100% मिलेगा। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि आप कैसे इनने इसको भी विकेट ले लिया है। और Jasprit bumrah तो हमने घातक बॉलर हैं ही, लेकिन साथ ही साथ मोहम्मद शमी भी अच्छे हैं। एंड उसके बाद मैं आपको बता दूँ कि ट्रिक नंबर 2, तो गाइस ट्रिक नंबर 2 तो बहुत ही ज़्यादा ऑसम ट्रिक है। एंड गाइस ये मैंने खुद मतलब कि बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस किया एंड उसके बाद मेरी सबसे one of the best trick में से एक है ये ट्रिक। और आपको भी इस ट्रिक का यूज़ करेंगे तो आपको भी 100% का रिजल्ट बहुत ही अच्छा मिलेगा। सो आपको लेंथ दिख ही रही होगी, यॉर्कर लेंथ डालनी है एंड साथ ही साथ आपको इन स्विंग या फिर आपको लेग कटर डालनी है। एंड स्पीड आपको नॉर्मली कम ज़्यादा करते रहना, एक जैसी स्पीड नहीं रखना है। एंड उसका रिजल्ट आप अभी अब देख ही पाओगे कैसे मैंने इसको क्लीन बोल्ड कर दिया है भुवनेश्वर कुमार। बट गाइस इसके लिए मैं आपको बता दूं कि आपको इसे मीडियम पेसर पे अप्लाई करना है, फास्ट बॉलर के ऊपर आपको इसे अप्लाई नहीं करना है। अगर मीडियम पेसर करेंगे तो मीडियम पेसर की गेंद थोड़ी ज़्यादा स्विंग होती है। चाहो तो आप फास्ट बॉलर से भी ट्राई कर सकते हो, बट ये मीडियम पेसर के ऊपर ज़्यादा आपको इफेक्टिव लगेगी। सो जैसा कि मैंने अभी स्लो मोशन में भी दिखा दिया कितना ही अच्छा स्टंप उखाड़ के फिकाया वहाँ पे। तो ऐसे ही भाई गाइस आपको भी बहुत मज़ा आएगा जब आप बंदों के स्टंप उखाड़ोगे। एंड गाइस मैं बता एंड यहाँ पे आपको मैं बता दूँ कि ये ट्रिक ना ये भी बहुत औसम है। तो इसके लिए आपको लेंथ आपको ऑलवेज हर ट्रिक पे यॉर्कर लेंथ ही रखना है, बट इसमें आपको बॉल को स्लोअर बॉल फेंकना है। एंड स्लोअर बॉल तो फेंकना है, अब इतना देख के मत चले जाना, स्लोअर बॉल को आपको पूरी स्पीड से फेंकना है, यानी कि एकदम स्लो नहीं फेंकना है। एंड गाइस आपको यॉर्कर से थोड़ा सा एक इंच थोड़ा सा आगे फेंकना पड़ेगा, ये आप समझ रहे होगे क्या, तो थोड़ा सा आगे फेंकोगे एंड फुल स्पीड से, तो उसका रिजल्ट कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। एंड गाइस इसमें बोल्ड भी होते हैं, बट इसमें मैं ज़्यादातर आपको बता दूं कि इसमें आप मिस टाइम कराने के लिए बहुत ही अच्छे से इस ट्रिक को यूज़ कर सकते हैं। अगर बैट्समैन अग्रेसिव है एंड साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा अग्रेसिव है तो आप उसको इस ट्रिक से विकेट ले सकते हैं उसके खिलाफ। जैसा कि इन्होंने फेंका और बात नहीं कि इंडिया में बहुत अच्छे अच्छे प्लेयर है, बेशक इंडिया टीम नहीं जीत पाई उससे, लेकिन अपनी टीम तो हमेशा जीतती है पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के खिलाफ। एंड गाइस ऐसे मैंने विकेट लिया था पाकिस्तान के खिलाफ है, तो ये पहला विकेट था। एंड इसके बाद जो सेकंड विकेट था वो भी है इस टाइप से कैच उठा के। एंड गाइस आपने देखा होगा कि मैंने ऑलवेज एक ही लेंथ पे बॉलिंग किया है, बट मैंने स्पीड कम ज़्यादा की है। सो गाइस आपको भी इस बात का ध्यान रखना है कि आपको एक लेंथ पे अगर बॉलिंग कर रहे हैं तो आपको एक जैसी बॉल नहीं डालनी है, साथ ही साथ आपको बॉल की स्पीड को कम ज़्यादा करते रहना है। उससे ये होगा कि बैट्समैन आपको रीड नहीं कर पाएगा। तो जैसे कि यहाँ पे स्पिनर से भी मैंने यहाँ पे विकेट ले लिया है, स्पिनर को भी उन्होंने उठा के मारना चाहा एंड वो भी ख़त्म हो गया। एंड साथ ही साथ फास्ट बॉलर से तो आप इससे विकेट ले ही पाएंगे, क्योंकि मैं बहुत ही बहुत ही औसम ट्रिक्स लेके आया हूँ गाइस। इसके लिए एक लाइक तो बनती है, अगर लाइक नहीं करोगे ना तो गाइस बहुत बुरा लगेगा, तो लाइक ज़रूर से कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। तो गाइस यहाँ पे देख रहे हो कितनी आसानी से मुझे विकेट मिलते जा रहे हैं। एंड ये बहुत ही अच्छा विकेट आया था, तो ये भी देख लो, ये क्लीन बोल्ड हार्दिक पांड्या ने किया था। एंड पता नहीं बैट्समैन कौन था, पाकिस्तान के सड़े से बैट्समैन। सो गाइस वीडियो को हम रखते हैं यहीं तक। I hope कि आपको पसंद आई होगी, एंड अगर पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को याद से सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।